साथियों, मेरा नाम डॉक्टर S. S. Dhaka है, मैं एग्रीकल्चर साइंटिस्ट हूँ। अब हमारी गेहूँ की फसल बिल्कुल तैयारी की तरफ है, तो इस समय गेहूँ की एक दो जो छोटी छोटी बातें हैं उनमें क्या ध्यान रखना है उसके बारे में आज जानकारी करते हैं। इस समय जो गेहूँ की फसल बिल्कुल तैयार है, इस पकी पकाई फसल पे कई बार तैयार बालियों पे कुछ सुंडियाँ लग जाती हैं जिन्हें Army worm कहते हैं। ये देखो आपके सामने ये एक Army worm की छोटी सुंडी इस पे दिखाई दे रही है, जो अभी खा के एकदम से बड़ी हो जाती है। तो इसलिए इस समय पे आपको ध्यान रखना है, यदि किन्हीं खेतों में ये Army worm या सुंडियाँ ऐसे दिखाई दे रही हैं तो इनके नियंत्रण के लिए पहले तो कोशिश करें कि कुछ जैविक उपाय हो जाए, क्योंकि गेहूँ बिल्कुल तैयार है। ऐसे समय पे यदि हम उसमें कोई जहरीली दवाई डालते हैं तो वो आने वाले समय में हमारे फसल को और की क्वालिटी को ख़राब करती है, जिसकी वजह से आपको जो है फिर जहरीला खाना मिलता है। तो इसलिए एक नीम का तेल आता है, साढ़े सात सौ एम एल से लेके एक लीटर तक का 200 लीटर पानी में घोल बना के ऐसे खेतों में छिड़काव कर दें जहां अभी सुंडी आई नहीं है लेकिन आने के संभावना लग रही है, तो उससे ये नियंत्रित रहती है। और उन खेतों में जिन खेतों में नीम का तेल का स्प्रे होगा उसमें सुंडियाँ नहीं लगती हैं। बाकी जिन खेतों में सुंडियाँ लग चुकी हैं उस समय उसमें नीम के तेल से कुछ नहीं होगा, फिर आपको कोई ना कोई रसायन उस पर डालना चाहिए। तो उसके लिए या तो क्विनलफॉस 400 मिलीलीटर प्रति एकड़ 200 लीटर पानी में घोल बना के डाल सकते हैं, या फिर एमामेक्टिन बेंजोएट 100 ग्राम प्रति एकड़ की दर से 150 से लेकर 200 लीटर पानी में घोल बना के अपने गेहूं की फसल पर छिड़काव करें। छिड़काव करते समय एक और सावधानी रखनी है, क्योंकि दिन के समय ये सुंडियाँ ज़्यादातर छुपी रहती हैं इधर उधर, तो ये प्रयास करें कि जब स्प्रे करने आप जाएं तो उस समय जो खेत की मेंढ है उस पर जो झाड़ी है या कोई घास है या खेत के किनारों पर कोई घास वगैरह है उस पर भी स्प्रे करें, जिससे कि जहाँ भी सुंडियाँ छुपी हों वहीं पर वो मारी जाएं और आपका खेत बच सके।